नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मोहित है और आप सभी का मेरे YouTube channel Tech Support पर स्वागत है। दोस्तों आज हम जानेंगे कि कैसे हम एक Gmail की आईडी को Outlook पे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं और साथ ही साथ ये भी देखेंगे कि जब Gmail की आईडी का कॉन्फ़िगर करते वक्त रिपीटली आस्किंग फॉर अ password मांगता रहता है, उस एरर को कैसे दूर करेंगे। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Gmail का आईडी है मेरी tech F one dot help at Gmail dot com. सबसे पहले हमें इसकी सेटिंग पे जाके सी ऑल सेटिंग पे जाकर यहाँ पर हमें फॉरवर्डिंग एंड पॉप आई मैप में जाके आई मैप यहाँ पे डिसेबल है, यहाँ पे जाके हमें पहले उसे अनेबल करना है और उसे एज अ सेव चेंजेस कर देने हैं। ये होने के बाद आपको Outlook पे जाना है। Outlook पे मेरी ऑलरेडी एक आईडी कॉन्फ़िगर है, हम इसे फाइल पे जाकर हम इसे ऐड अकाउंट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमें मैनुअल सेटअप और एडिशनल सर्वर टाइप पे क्लिक करना है, नेक्स्ट करना है, पॉप और आई मैप पे क्लिक करना है, नेक्स्ट। यहाँ पर आपका नाम, जिस नाम से आईडी है, यहाँ पे मैंने Tech Support कर रखा है। यहाँ पे ईमेल एड्रेस, यहाँ पे हमें आई मैप सेलेक्ट करना है क्योंकि अभी हमने आई मैप अनेबल किया है। I map dot Gmail dot com. ये हमारा इनकमिंग मेल सर्वर, आउटगोइंग के लिए हम यूज करेंगे S M T P dot Gmail dot C O M com. यहाँ पे हमें at the rate Gmail dot com लिखना, सिर्फ यूजर आईडी ही लिखनी है। यहाँ पे हमारा रिमेंबर Password अभी हटा देते हैं पहले करने के बाद। पहले मैं इसका जो Gmail का Password है वो टाइप कर रहा हूँ। यहाँ पे रिमेंबर हटा रहा हूँ, इसका मैं रीज़न आपको बाद में बताऊंगा। मोर सेटिंग पे क्लिक कीजिए, आउटगोइंग सर्वर हेयर यहाँ पे क्लिक कीजिए, my outgoing server S M T P और रिक्वायर ऑथेंटिकेशन। एडवांस पे जाके हमें S S L encrypted connection पे सेलेक्ट करना है। तो एस एस एल करेंगे तो 993 पोर्ट आएगा। यहाँ पे एस एस एल करेंगे तो यहाँ पे हमें 465 करना है, 465, ओके। तो दोस्तों जब हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो हमें रिपीटली आस्किंग फॉर Password पूछेगा। इसका मतलब दोस्तों ये नहीं है कि हमारा Password गलत है। हमारे Gmail पे एक, एक, एक आईडी होती है, एक सेटिंग होती है, हमें थोड़ा उसे देखना पड़ता है। तो मैं Gmail पे दोबारा जाता हूँ। अगर मैं देखो यहाँ पे Password भी डालूंगा तो दोबारा दोबारा पूछेगा जो मेरा Gmail का Password है, चाहे मैं इसे सेव कर दूं चाहे कुछ कर दूं।
ओके, ये दोबारा पूछा है। सो, ये पूछेगा तो अभी हमें इसका यहाँ पे जाना है, यहाँ पे मैनेज योर गूगल अकाउंट, यहाँ पे हमें सिक्योरिटी के उस पे जाना है, यहाँ पे AppPassword, देखो मेरा two way two step verification already on है, दैट्स वाई वो एरर देता है कि यहाँ पे कोई लॉगिन करने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पे AppPassword पे जाओ, क्लिक करो, यहाँ पे आपसे फिर से Gmail का Password पूछेगा। दोस्तों यहाँ पे पूछ रहा है कि सिलेक्ट ऐप, कौन सी ऐप है, किसके लिए करना है, मेल के लिए करना है आपको। और सिलेक्ट डिवाइस, यहाँ पे आप विंडोज कंप्यूटर के लिए कर रहे हैं, उसको सिलेक्ट किया और यहाँ पे हमने जनरेट पे क्लिक कर दिया। तो दोस्तों यहाँ पे एक Password जनरेट हुआ है, हमें इसको सारे को सिलेक्ट करके कॉपी करके यहाँ डन कर दिया है। डन करने के बाद हमें इसे मिनिमाइज करना है, इसको एक बार कैंसिल करना है, स्टॉप, क्लोज। यहाँ पे रिमेंबर पे क्लिक करके ये जो हमने टाइप Password टॉप कॉपी किया था वो हमने पेस्ट कर देना है। अब हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आप ये देखेंगे कि हमारा ये कंप्लीटेड स्टेटस में आ रहा है। सो दोस्तों आपने ये देखा कि यहाँ पे अब हम क्लोज कर देंगे और यहाँ पे फिनिश क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे मेरी एक Gmail की आईडी कॉन्फ़िगर हो चुकी है। Outlook स्टार्ट हो रहा है। सो दोस्तों आप ये देखिए यहाँ पे अभी मेल्स डाउनलोड होने में थोड़ा सा समय लगता है इसमें। ये देखो, ये देखो मेरी ईमेल्स आ गई हैं, यहाँ पे डाउनलोड हो गई हैं। तो यहाँ पे इसने नेट नोटिफिकेशन भी आया, ईमेल भी आया है कि आपका जनरेट हुआ है वहाँ पर AppPassword में, और ये टेस्ट मेल भी उसकी पहले ये हमारी टेस्ट मेल ऑलरेडी थी इसमें। सो ये ईमेल्स आप यहाँ पे देखिए, अब आप यहाँ पे ईमेल्स पे जाएंगे तो आपकी देखिए सेम ईमेल्स है, सेम जैसे पीएमपी का है तो ये पीएमपी का आ गया और ये बाकी ईमेल। तो देखा दोस्तों कितनी आसानी से, और हमने वो एरर को दूर करके जो हमारे रिपीटली आस्किंग फॉर Password हमेशा पूछता है उसको भी दूर किया और अपना Gmail की आईडी भी कॉन्फ़िगर कर ली। तो दोस्तों अभी हमने ये देखा, I hope ये मेरा प्रोसेस आपको समझ में आया होगा।
और अगर आपको मेरा भी वीडियो पसंद आया तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much. Thank you very much for watching my video. Thank you.